जेहिन दोस्तो मैं हुआनू पर आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फलिक्ट तो दोस्तो एक तरफ जहाँ पे चायना द्वारा बॉर्डर में शांती बाहल करने का जूटा प्रोपगंडा किया जा रहा है तो वही पे हाली में खुलासा हुआ है कि चायना के तरफ स सबसे पहले हिस्से में मैं आप लोग को चायना के इनी तैनाती और दोहरा मानसिकता वाला रण नितियों के बारे में बताऊंगा जबकि वीडियो के दूसरे और आखरी हिस्से में इंडिया के तरफ से बनाया गया लाइट कॉमबैट हेलिकॉफटर के एर फोर्स वर्जिन और वर्टिकल लॉंच शॉर्ट रेंज सर्फेश टू एर मिसाइल के बारे में बताऊंगा तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखरी तक बने रहिए और चैनल को सस्क्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए तो दोस्तो फेवरोडी एक तारिक के दिन एक ट्वीटर अकाउंट के द्वारा चायना के हाली के तैनातियों के कई सारे खुलासे किया गया। दोस्तो ये तैनाती असल में भारत और चायना के बीच में जो बीते एक साल से जड़ब चल रहा है उस एरिया के नस्दिक चायना के सबसे बड़े एयर्वेस का है। ये इमेज में साप साप चाइना के J20, J11 जैसे fighter aircraft को दिख रहा है, साथ में airbase में चलने वाले कुछ construction के काम भी दिख रहा है, इमेज में ये भी दावा किया जा रहा है कि चाइना के द्वारा इस airbase में एक taxiway और ammunition bunker का भी construction किया जा रहा है, जबकि इमेज में एक जगा में एक cut and cover tunnel भी दिख रहा है, जो संभाविच चाइना के द्वारा हाल फिलाल में ही base में निर्मान किया जा रहा है, दोस्तों airbase में स्तीत aircraft को लेके कहा जा रहा है कि इन में कुछ ऐसे aircraft है जो देख के लग रहा है कि take off का preparation कर रहा है और ये aircraft संभाविच चाइना के J11 aircraft है, जबकि दू एक्सपर्टों का मानना है कि पिछले साल के जड़ब के बाद से ही चाइना द्वारा airbase में अपने ताकत को और मजबुत करने के लिए इस तरीके का तैयारी किया जा रहा है और जो taxiway का निर्मान किया जा रहा है वो असल में ज़्यादा से ज़्यादा aircraft को तैनात करने के ल एरक्रेप्टों को air rates से बचाने के लिए तैयार किया जाता है जबकि ammunition depot एरक्रेप्टों में operation में इस्तेमाल होने वाले हत्यारों के storage के लिए ही बनाया जाता है दोसो चाइना एक तरफ भारत के साथ business relationship को normal रखने का बात कह रहा है और ये भी दुहाई दे रहा है कि दोनो भारत के जमीन को हड़पने के लिए border के नजदिक अपना तैनाती बढ़ा रहा है और भारत के उपर pressure create तो कर रहा है उपर से दूसरे तरफ भारत से ही पैसा कमाने के लिए business को normal रखने का गुहार भी लगा रहा है पर इस government के तरफ से संभावित ऐसे दोहरा नीती वाले दे दिखा चुका है चाहे चायना के mobile application को ban करना हो या फिर चायना के साथ trade को restricted करना हो इवन चायना के डारेक investment को भी रत करते हुए government द्वारा चायना को एक बहुत बड़ा आर्थिक जटका दिया गया था अब इन आर्थिक जटके से चायना तो तिल मिलाया हुआ है ही साथ में unmanned aerial vehicle का deployment किया गया है जबकि उसके इलावा सुकोई 27 जैसे दिखने वाले 12 unidentified aircraft के deployment के बारे में भी तब कहा गया था इसके इलावा उसके बाद भी कुछ reportों में चायना के 24 aircraft के deployment के बारे में कहा गया था जिनमें 6 J8, 12 J16, 2 Y8 electronic warfare aircraft, 2 KJ 500 early warning aircraft और 2 MI17 helicopter शामिल था दोसों ये होट Airways इंडिया के Pengong Lake से 200 km के distance में है और चायना इसी वज़ा से इस Airways में इतना जाधा तैनाती कर रहा है पर दूसरे तरह भारत भी अपने तैनाती को मजबूत कर चुका है और अपने तरफ भी aircraft का deployment में महिने के जड़ब के तुरंद बाद ही कर दिया गया था भारत द्वारा कर चुका है और हाली में फ्रांस से हासिल किया हुआ रैफाल एर केप्टों के deployment के बारे में भी कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था दोसो अब चलिए जानते हैं DRDO के दो नया अस्त्र के बारे में जिन में से सबसे पहला है light combat helicopter आप सब लोगों को पता ही होगा कि light के साथ समझाता करेगा पर दोसो समझाते से पहले ही कुछ खबरों में ये भी दावा किया गया कि हिंदुसन एरनोटिक्स लिमिटेड कई सारे helicopter को अल्रेडी बना चुका है और समझाते के उपर हस्ताक्षर होने के तुरंद बाद ही helicopter का delivery हिंदुसन एरनोटिक्स लिमिटे इंडियन आर्मी को मिलेगा जबकि हिंदुसन एरनोटिक्स लिमिटेड के दरफ से दावा ये किया जा रहा है कि कमपनी द्वारा पाच हेलिकॉप्टरों के उपर अपने ही फंड में काम करना शुरू कर दिया गया है और इस फिसकल एर तक कमपानी संभावित 12 LSP मोट के helicopter क डिलिवरी कर सकेगा दोसो लाइट कॉमबैट हेलिकॉप्टर इंडिजिनियस कैटेगरी के सबसे बहतरिन हतियारों में से एक है इवन इस हेलिकॉप्टर को दुनिया के सबसे हलके मल्टी रोल एटैक हेलिकॉप्टर का दरजा मिल चुका है जिसका सर्विस सिलिंग भी बुछ और नहीं बलकि एरफोर्स में इस्तिमाल होने वाले अस्र एर टू एर मिसाइल के एक ग्राउंड लॉंज वर्जिन है एरफोर्स के एर क्रेप्टों में सक्सेस हासिल करने के बाद अब डिया नेवी के जहाज और एरफोर्स और आर्मी के जमीन से हवा में सुरक्ष कर पाएगा दोस्तों इन मिसाइलों के जो सबसे बड़ा खासियत है वो है वर्टी का लॉंज सिस्टम और कैनेश्टर लॉंज सिस्टम होना मिसाइलों को संभावी 2x8 कॉन्फरिकेशन में वर्टी का लॉंज सिस्टम में लगाए जाएगा ताकि इसे इंडिया नेवी के जहाजों में तैनात किया जा सके। इंडियन नेवी के जहाज, खास करके offshore patrol vessel, frigate और destroyer जैसे जहाजों में इन मिसाइलों का तैनाती हो सकता है। और संभावित ये इंडियन नेवी में बराकवान सीरिस के मिसाइलों को replace करेगा। जबकि आर्मी और एरफोर्स के जरुवत के लिए इसे कैनिस्टर के साथ तैनात किया जाएगा ताकि छोटे से छोटे एरिया में इसे deploy किया जा सके और 360 degree के coverage के साथ ये हमेशा active रहे। इंडियन एरफोर्स में इन मिसाइलों को Spider Sam के जैसा ही इस्तिमाल किया जाएगा और संभाविद ये Spider Sam के जगा को पूरा करेगा। दोस्तों फिलाल इन मिसाइलों को लेके ये कहा जा रहा है कि ये development phase में है और आने वाले कुछ महिनों के अंदर इसका trial हो सकता है। रेंज को लेके फिलाल जादा कुछ जानकारी नहीं दिया गया है पर माना जा रहा है कि इसका रेंज शॉट से medium तक हो सकता है क्योंकि Air to Air मोड में इन मिसाइलों का रेंज 80-100 km तक है। कि अस्त्र मिसाइल के IR version, Mark 2 और Mark 3 version के उपर भी काम करने का जो बात कहा जा रहा है इससे हम अभी सही अंदाजा लगा सकते है कि Air to Air मिसाइल के आधुनिक वर्जिन के development के साथ साथ संभावित, Vertical Launch, Surface to Air मिसाइल के शेत्र में भी Air to Air मिसाइल के future version को इस्तमाल किया सके। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तुझे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले, जैहिंद!